हेलो क्लास तर्ड इस्टुडेंट्स तो हमारा कंप्यूटर में चल ला है फर्स्ट चैप्टर फर्स्ट चैप्टर को हम लोगों ने अच्छे से रीड कर लिया था और इस चैप्टर की एक्सराइज नंबर ए टिक दा करेक्ट ओप्शन ये भी हमने कंप्लीट कर ली थी तो आई होब आप लोगों ने इस ओंबर को अच्छे से कर लिया होगा तो आज है हमारी एक्सराइज नंबर बी फिल इन दा ब्लैंक्स चूज बर्ड फ्रॉम दा बॉक्स एनि खाली जगह भरिये खाली जगह में जो दी हुए उनमें भरिये फिल करिये और है चूज बर्ड फ इस टोरिंग डाटा आर कोल्ड यानि बे उपकरड जो डेटा को इस्टोर करने के लिए उपएओ किये जाते हैं तो कौन से उपकरड होते हैं होते हैं स्टोरेज डिवाइसेज तो हम यहा लिख देंगे स्टोरेज डिवाइसेज S-T-O-R-A-G-E Storage Devices D-E-V-I-C-E-S Storage Devices अब second है हमारा The Devices which give results after processing are called यानि process करने के बाद परेडाम देने वाली उपकरण को क्या का जाता है जो परेडाम हमें दिखाता है वो क्या होता है वो होता है Output तो उसे कहते हैं Output हमें लिख दे रहे Output O-U-T P-U-T Output Devices D-E-V-I-C-E-S Devices अब हैं तर्ड नमबर पे The Output we get on paper is called यानि paper यानि की कागज पर प्राप्त होने वाले Output को कहते हैं क्या कहते हैं उसको कहते हैं Print Out तो हम यह लिख देंगे P-R-I-N-T Print Out इस तरीके से हमने लिख दिया Print Out आगे A Set Of Instructions Given To The Computer Is Called यानि Computer को दिये गए निर्देसों यानि Instructions दिये गए निर्देसों का क्या होता है एक Set होता है तो उसे हम क्या कहते हैं उसे कहते हैं Software तो हम यह आएगे यह वाला लिख देंगे यह वाला Software S-O-F-T-W-A-R-E Software आगे हैं खाली जगे दी हुई है इसे पॉपूलर Mobile Operating System यानि एक लोग परिये Mobile Operating System में क्या है वो हता है Android यह लिखा हुआ है यहां पर Android तो इसको हम यह लिख देंगे Android A-N-D-R-O-I-D Android इस तरीके से Exercise Number B हमारी Complete हो गई अब है Exercise Number हमारी C चलिए C देखते हैं Right T for True and F for False यानि जो सही है उसके आगे हमें T लिखना है और जो गलत है उसके लिए हमें F बनाना है तो चलिए पहला हम देखते हैं पहला है A Scanner Is an Input Device एक Scanner के Input Device है तो यह होता है Input Device तो यहां हम लिख देखेंगे T इसमें बना दी हमने T यह सही है Second है MS Paint Is an Application Software MS Paint एक Application Software होता है तो यह क्या है यह Application Software होता है तो यह हम लिख देखेंगे True T बना देखेंगे आगे है Software कंप्यूटर के काम को नियंतरित करता है तो क्या होता है वो नियंतरित करता है तो यह भी हमारा True है इसमें भी हम T बना देखेंगे अगला है अगला है Application Software Such as MS Paint, MS Bird and Calculator Comes with Windows यानि MS Paint है और Bird Bird Pad है और Calculator यह सब क्या है Application Software यह Windows के साथ आते है तो यह क्या है यह सही है तो यह भी हमारा True है अब है हमारा The Application Software Performs one special kind of task यानि Application Software एक Business प्रकार का काम करता है तो यह क्या है यह है False एक Business प्रकार का तो करता है लेकिन यह यूजर्स के लिए Business प्रकार का काम करता है कई तरीके के Business प्रकार के ना कि One special तो यह हमारा False है तो बच्चों हमने दो एक्सरसाइज कंप्लीट कर ली अब है हमारी Matching चलिए Matching देखें लिखा हुआ है Match the following columns नीचे columns दी हुए है उनको हमें Match करना है तो यह पिक्चर्स दी हुई है इनको आपको देखके इनसे Match करना है तो पहला लिखा है Keyboard तो हमें इस पिक्चर में देखना है कि Keyboard कहा है तो Keyboard हमारा यह है तो हम Keyboard को इससे Match कर देंगे इसको मैच कर दिया हमने सेक्ड नमबर पर मॉनिटर तो मॉनिटर का है हमारा मॉनिटर हमारा यह है तो हम इसको इससे मैच कर देंगे अब है हमारा माइक्रोफोन तो माइक्रोफोन का है माइक्रोफोन यह है तो इसको इससे मैच कर देंगे इसको इससे हमने मैच कर दिया अब है माउस तो माउस हमारा यह है तो यह हमारी इस तरीके से मैचिम हो गई तो आप इस होमबर को जो आपने एक्साइज ए करी थी उसी से आगे आपको एक्साइज बी और सी कर लेनी है और एक्साइज जो डी है यह आपको बुक पे ही करनी नोट बुक पे नहीं करनी क्यूंकि इनके पिक्चर्स बनाने पड़ेंगे आपको तो यह थोड़ा आपको प्रॉब्लम होगी इसको करने में तो इसलिए औली यह बुक पर करना और बी और सी एक्साइज हमारी नोड़ बुक पर होगी तो इस तरीके से आज ही हमारा चैप्टर फिनेश हो गया तो वच्छो आप साथ ही साथ इस काम अपना पूरा हमर करते चाहिए कि अब कि